मध्य प्रदेश के आदिवासी जिले बड़वानी से पलायन की ऐसी तस्वीरें आ रही हैं जो आपको हैरान कर देंगी। बसों में मजदूरों की भीड़ है और गांव के गांव वीरान हो गए हैं। कुछ गांव में तो महज 4 से 5 बुजुर्ग ही बचे हैं जो घरों की रखवाली कर रहे हैं। आखिर लोग क्यों कर रहे हैं पलायन, देखिए हमारी इस रिपोर्ट में।
पलायन की हैरान कर देने वाली तस्वीर, बसों और गाड़ियों में मजदूरों की भीड़। क्यों लोग गांव और घर से हो रहे दूर? आदिवासी क्यों हो रहे पलायन को मजबूर? घर गृहस्थी के सामान के साथ परिवार के परिवार घरों से निकल पड़े हैं। बसों और गाड़ियों में भरकर काम की तलाश में चल पड़े हैं। कोई गुजरात जा रहा है तो कोई महाराष्ट्र की तरफ निकला है। आदिवासी बाहुल्य जिले बड़वानी में ये आदिवासी मजदूर अपने घरों और परिवारों से दूर हो रहे हैं और अपने पीछे छोड़कर जा रहे हैं पलायन की डराने और हैरान कर देने वाली तस्वीर। गांव में सन्नाटा पसर गया है, गांव के गांव वीरान हो गए हैं, घरों में ताले लटके हैं, घर सूने हो गए हैं। जहां कभी चहलकदमी होती थी वहां की शांति अब डरा रही है। सागबरा और मथमाल गांव जहां 1,500 से 2,000 की आबादी थी, वहां महज 3 से 4 बुजुर्ग ही बचे हैं जो अपने घरों की रखवाली करते हैं, अपनों के लौट कर आने का इंतजार कर रहे हैं। कई परिवार तो घरों के चारों तरफ कांटे की बागड़ कर चले गए ताकि घर सुरक्षित बच सके।
सब चले गया, पूरा गांव खाली है, एक एक इंसान रह रहा कोई घर रखने के लिए। रोजगार है नहीं तो क्या करे यार, जाना रे बाहर, घर कैसे चलाओ, रोजगार रहो तो घर चलावे, गाँव में रोजगार रहो तो यार नहीं भी सके। एक बार फसल ले क्या बरसात मात्र बस बस।
ये लोग मजबूर हैं। सवाल यही है कि आखिर पलायन क्यों हो रहा है और इसका जवाब भी इन लोगों की बातों में मिलता है। इलाके में रोजगार की कमी है, मजदूरी में कम रुपये मिलते हैं, मनरेगा में काम नहीं मिल पा रहा, दूसरी जगहों पर ज्यादा रुपये मिलते हैं, खेतों में सिंचाई की व्यवस्था नहीं है, सिर्फ बारिश में ही फसल ले पाते हैं, बाकी सीजन में कोई काम नहीं होता। ये लोग मजबूर हैं। दूसरे राज्यों में शोषण भी होता है, लेकिन क्या करें साहब, 2 जून की रोटी के लिए घर से निकलना ही इनकी किस्मत बन गया है।
पूरा परिवार जाते रहे। कोई हमारा यहाँ गाँव में करीना हमारा कम से कम 6, 7, 8 मानसे रही। उधर हमारा सगबारा तो बहुत बड़ा है, ये फलिया है, नहीं तो हमारा 1100-1200 वोटिंग पड़ते है और सब लोग गए। कोई कोई तो कांटा देख के जाते रहे। हमको यहाँ मजदूरी चल जाए तो हमको यहाँ रहेगा पूरे परिवार, पूरा गांव वाला रहेगा।
सब जाते जाते यहाँ का ये काटा दीदी झोपला असा एक एक दीदी मारे फजन ते मारा भाई तर मी एकलो रही सब जाते जाते मजुरी मिळती नाही ते काय कर पण जाई जाते बीज भात दे काय करणार नाही सूट देव दारी कर जाई रे दाडके।
पलायन कोई आम समस्या नहीं है, समाज के पूरे ताने बाने को हिला देती है। सबसे ज्यादा दिक्कत बच्चों की, जिनका पूरा भविष्य ही उजड़ जाता है। गांव वीरान हो जाते हैं, बच्चे पढ़ नहीं पाते, स्वास्थ्य पर असर पड़ता है, घर खंडर हो जाते हैं, परिवार बिखर जाते हैं।
पालकों के साथ वो पलायन चले जाते हैं, बीच में शिक्षा उनकी रुक जाती है। इस वजह से वो शिक्षा के स्तर में उनके कोई ना तो सुधार हो पाता है और वो बिल्कुल जिस लेवल से जाते हैं उसी लेवल पे वापस आते हैं, तो फिर उनको वही चीज़ें फिर से पढ़ाओ। लगभग 90% लोग निकल गए हैं पलायन के लिए। ककराना करके तो नर्मदा क्रॉस करके जाते हैं, सिर पे जो भी अपना सामान रहता है उसको लेके जाते हैं, नर्मदा नाव से पार होते हैं और उधर गुजरात चले जाते हैं।
पलायन रोकने के लिए दावे तो बहुत होते हैं, लेकिन जमीन पर ये दावे दिखाई नहीं देते। सियासत खूब होती है, लेकिन जमीन पर असर नहीं दिखता।
रोजगार गारंटी में कानून बना हुआ है तो लोग यदि काम के बदले कानून के तहत वो काम कर लेते हैं और आवेदन करते हैं तो उनके मस्टर रोल तो भर लेते हैं, लेकिन महीनों के सालों तक उनकी मजदूरी का भुगतान नहीं होता। ऐसी स्थिति में वहाँ के जो ग्राम पंचायत के सरपंच, सचिव और जो पदाधिकारी है वे भी रोजगार गारंटी के काम करने में हिचकिचाते हैं और काम करवाते नहीं हैं।
अधिकारियों को तत्काल निर्देश दिए जाएंगे कि जिन जिन गांवों में पलायन हुआ है उन सभी गांवों में रोजगार गारंटी के तहत और अन्य प्रकार के रोजगार के सृजन करके इस पलायन को रोकने की दिशा में उचित कदम उठाए जाएंगे। और साथ ही इस विषय में मैं मध्य प्रदेश सरकार के माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी से भी अवगत कराऊंगा।
जरूरत सियासत से ज्यादा इन लोगों को रोजगार देने की है। अगर इलाके में ही रोजगार मिले तो कोई अपना घर नहीं छोड़ना चाहता। कोई अपने बच्चों का भविष्य दांव पर क्यों लगाएगा? जब घर में ही काम मिलेगा तो कोई अपना गांव क्यों छोड़ेगा? क्यों दर दर की ठोकरें खाएगा जब गांव में ही खाने का इंतजाम हो जाएगा? सोचिएगा ताकि गांव में भी 12 महीने गुलजार रहें। सोचिएगा ताकि ये गांव वीरान ना हो। कुछ करिए ताकि पलायन जैसी भयंकर समस्या का समाधान हो। Vistaar News के लिए जफर अली की रिपोर्ट।